Hello guys, good evening, welcome back to my channel. रात के बज रहे हैं ग्यारह बज के तीस मिनट यहाँ पर, और जैसे जैसे रात बढ़ती जाती है वैसे वैसे ठंड भी बढ़ती जाती है यहाँ पर। तो मेक श्योर कि जो भी नए लोग आ रहे हैं वो गर्म कपड़े लेकर आए। और गाइस आज हम बात करने वाले हैं लिविंग कॉस्ट इन यूके। उससे पहले आ, एक वीडियो के बारे में बात करना चाहूँ जो लास्ट वीडियो मैंने डाली है जहाँ पे केयर होम में मुझे ट्रांसपोर्ट वगैरह नहीं मिलता है, वो वीडियो देख लेना आप, आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों नहीं मिलता ट्रांसपोर्ट वहाँ पे। So let's start video. So आज का टॉपिक है LIVING EXPENSES IN UK for students specially. I am not talking about the people who who come here on a work visa. I am going to talk about international student who come here for education. क्योंकि मैं एजुकेशन के लिए आई हूँ तो मैं पढ़ाई के बारे में बात करूँगी। सो, हम वर्क वर्क वीज़ा पे जो आते हैं उनके बारे में बात करेंगे, बट अभी फ़िलहाल हम स्टूडेंट की बात करते हैं। सो गाइस जब आप यूके में लैंड करते हो तो फर्स्ट थिंग आपका नॉर्मल एक्सपेंसेस क्या हो सकता है? अकोमोडेशन, आपका फूड और आपका ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस। क्योंकि आप अगर कॉलेज की फ़ीस भरते हो उसके अलावा आपको कोई फ़ीस एक्स्ट्रा भरने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। हाँ, अगर आप आ, जैसे कॉलेज में अगर आपको कुछ बोला गया है, जैसे आप मेरी फ्रेंड है एक अर्चना, मेरी रूममेट, वो इंटीरियर डिज़ाइनर है, तो वो इंटीरियर डिज़ाइनिंग कर रही है, तो जैसे उसे आ, उसको मतलब मार्केट से उसको वुड वगैरह सब लेकर आना पड़ता है, तो उसका कॉस्ट उसे अलग से लगता है, जहाँ पे पाँच दस पाउंड हाँ, चला जाता है ऑलमोस्ट एवरी टाइम। तो वो कॉस्ट अगर जैसे आप अगर DIGITAL MARKETING में से हो तो आपको कुछ कॉस्ट नहीं लगेगा एक्स्ट्रा, आपका सिर्फ फ़ीस आपको पूरी भरनी है जो कि मैंने भरी है, और उसके बाद आपको कॉलेज के लिए कॉलेज कॉलेज के लिए अलग से कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है आपका, सिर्फ फ़ीस एक ही है जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा। और बाकी यहाँ पे आने के बाद आपका अकोमोडेशन और आपका फूड और आपका ट्रैवलिंग होगा। अगर आप एकदम रिच लाइफस्टाइल जीते हो India में, जो भी आपकी होम कंट्री है, यहाँ पे आने के बाद सेम लाइफस्टाइल आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, बिकॉज़ यहाँ के जो एक्सपेंसेस है थोड़े हाई हैं India से ज़्यादा, अपने होम कंट्री से ज़्यादा। सो बेसिकली मैं अकोमोडेशन की बात करती हूँ। अगर आप अकोमोडेशन देख रहे हो तो अभी जैसे कि day by day economic crisis हो रहे हैं तो उसके हिसाब से एक्सपेंसेस बढ़ रहे हैं, और नया साल भी स्टार्ट हुआ है 2023 के हिसाब से हर एक प्रोडक्ट का प्राइस अपडेट हुआ है गाइस। जैसे कि मैंने रिसेंटली लास्ट मंथ में, मतलब दिसंबर में मैं गई थी आज़दा, जब मुझे आज़दा टेस्को से बहुत चीप लगता था हर चीज़ में, बट मैं रिसेंटली मैंने एक मैं आज़दा गई थी विज़िट करने के लिए, तो उस दिन मैंने देखा कि टेस्को और आज़दा में कोई फ़र्क नहीं है। Even Tesco has become more cheaper than Asda nowadays. So it's like yearly price update होता है, तो अभी प्रोडक्ट्स के भी प्राइस बढ़ गए हैं। जो पहले दो पाउंड टू पॉइंट फिफ्टी पेंस थे, वो अभी थ्री पाउंड हो चुके हैं। हर किसी में थर्टी टू फिफ्टी पेंस बढ़ाया गया है प्राइस। सो गाइज़ आप भी जब भी आओगे, आप तो अभी आगे आने वाले हो, तो प्राइस और बढ़ता जाएगा। तो फूड का एटलीस्ट आप पकड़ के चलो महीने का चालीस से पचास हज़ार रुपया आपका फूड का जाएगा। मतलब डिपेंड करता है गाइज़ आप क्या खाते हो, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप स्टूडेंट हो तो आप यूनिवर्सिटी में जाओगे, कॉफ़ी तो कैरी करोगे वहाँ से, वहाँ पे कॉफ़ी बोरो करोगे, या तो आपके फ्रेंड्स आपके साथ बैठे हैं, अगर वो कॉफ़ी पी रहे हो तो आप उनके साथ बैठ के आप स्नैक्स या तो कॉफ़ी भी आप भी कॉफ़ी बाय करोगे, तो उसमें भी कॉफ़ी का भी तीन से पाँच पाउंड रुपया आप एवरी डे पकड़ लो, एक टाइम का कॉफ़ी अगर आप पीते हो तो उसके हिसाब से तो वो महीने का कितना हो जाएगा। और प्लस और फूड अगर आप ग्रोसरी लाते हो तो आई वुड सजेस्ट कि आप नियर बाय कहीं कोई आजदा या तो टेस्को के नियर बाय आप घर लो, ताकि आप डेली फ्रेश फूड खरीद सको, ताकि उससे अच्छा है डेली एक बोलते हैं ना कि आप फ्रेश फूड ला के पक बनाकर खाओ instead of you know like buying a grocery for a week and keeping a stock. So कहते हैं ना कि हर हफ्ते आपको मतलब वीकली भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप डेली आप जा आते आते जस्ट एक राउंड मार के आ सकते हो। उससे पता भी चलेगा आपको कि क्या ऑफर्स चल रहे हैं। यहाँ पे टेस्को और आज़दा में कभी भी ऑफ़र लगते हैं, ऐसा कोई सीजनल ऑफ़र वगैरह कुछ नहीं होता है। जैसे प्रोडक्ट अगर ड्यू होने वाला है कुछ दिन में, एक्सपायरी डेट आ रही है तो वो सेल में डाल देते हैं। तो ऐसे टाइम पे आप, आप आपके पास बहुत अच्छा मौका होता है कि आप जाके ग्रोसरी उठा लें वहाँ से। At that time it's better to stay nearby to Asda or grocery instead of staying away from these stores. And second thing, accommodation की बात करते हैं। तो ये फूड का हो गया, मतलब एटलीस्ट आप चालीस से पचास हज़ार फूड का पकड़ के चलो। अ, जैसे मंथली कॉफ़ी वगैरह आप मतलब जो रोज़ का कॉफ़ी अगर आप पीते हो, रोज़ का भी नहीं, हफ्ते में तीन दिन कॉलेज जाओगे तो तीन दिन कॉफ़ी पियोगे जो कि पंद्रह पाउंड है। आई वुड सजेस्ट कि आप कॉफ़ी मत पियो डेली बेसिस पे, वो बहुत एक्सपेंसिव पड़ता है यहाँ पर। क्योंकि जैसे कि कॉफ़ी नॉर्मली अगर मैं कॉफ़ी की बात करूँ तो टू पॉइंट फिफ्टी पेन से लेके थ्री पाउंड तक कॉफ़ी, एक ग्लास की कॉफ़ी, एक ग्लास कॉफ़ी आती है। अगर आप मिल्क देखोगे तो दो लीटर का कैन आता है जो कि वन सिक्सटी सिक्सटी फाइव पेंस में आता है, जो कि डेढ़ डेढ़ सौ रुपया करीबन होते हैं। वही तीन सौ रुपये की कॉफ़ी पीने से अच्छा है अब वही डेढ़ सौ रुपये का एक कैन लेकर आओ एंड वही बचे डेढ़ सौ रुपये में आप शुगर और चाय पत्ती भी लोगे या तो कॉफ़ी की बॉटल भी लोगे और एक पाउंड एक्स्ट्रा, एक दो पाउंड डालकर तो आपको पूरा दो तीन हफ्ते का कॉफ़ी आप बन, घर पे बना के पी सकते हो। It's like a money saving plan guys. इसे I I don't know कितने लोग कॉफ़ी एडिक्टेड है, but I am like I am chai addicted person. तो मैं डेली सुबह शाम में चाय पीती हूँ। तो इट्स लाइक मुझे सुबह चाय लगती है, बाकी शाम को नहीं भी रहेगी तो चलेगा, बट सुबह मुझे चाय चाहिए। सो इट्स लाइक मुझे चाय मैं घर पे बनाती हूँ, तो मैं बाहर कभी कॉफ़ी पीती ही नहीं हूँ। मैंने यूनिवर्सिटी में भी शायद मैंने एक बार, एक या दो बार, दो तीन बार पिया होगा अभी तक कुछ पिछले छः महीने में। उसके बाद मैंने कभी कॉफ़ी पी ही नहीं है यूनिवर्सिटी में और ना ही मैंने आउटसाइड कभी पिया है। सो गाइज़ ये होता है कि आपको पता होना चाहिए कि आपका बजट क्या है और आपको मंथली कैसे सर्वाइव करना है। अगर आपका सेविंग का प्लान है, जैसे कि आपका लोन भी है, तो जैसे लोन का भी आपके चलो इतने इतने रुपए मुझे लोन के लिए पे करना है, तो मेक श्योर करो कि आप पहले लोन का पैसा निकाल के रखो साइड में और बाकी जो बचे हैं पैसे उसमें से आप अपना मंथ निकालो पूरा। तो अभी बेसिकली मैं एकोमोडेशन और आपका फूड का वगैरह मैं बात करती हूँ। जैसे आपने अभी फूड का मैंने बोला कि पचास हज़ार फूड का पकड़ लो आप, including all your expenses everything for a month, okay. तो अभी पचास हज़ार आप रेंट का पकड़ लो, अकोमोडेशन का पचास हज़ार पकड़ लो, क्योंकि यहाँ पे फ़िलहाल मैं ही forty two forty two forty five thousand मेरा ही रेंट है, इंक्लूडिंग ऑल द बिल्स. तो अगर आप थोड़े दिन बाद आते हो, जैसे अगर नेक्स्ट मई इंटेक में आते हो या तो सितंबर इंटेक में आते हो, तो आप पाँच हज़ार एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा इंक्रीमेंट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो यहाँ से, क्योंकि यूके हर महीने एक्स मतलब इन प्राइसेस जो है अब अपग्रेड होते जाती हैं, या ऐसे नहीं कि इनटेक के हिसाब से प्राइसेस भी कम होंगी, ऐसा नहीं है। हर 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 इनटेक में उनको पता है कि स्टूडेंट आते ही हैं और उनको अकोमोडेशन की बोलते ना नीड होती ही है। चाहे मैं थोड़ा दस पाउंड एक्स्ट्रा मांगूँ या तो पचास सौ पाउंड एक्स्ट्रा मांगूँ, स्टूडेंट मना नहीं करेंगे क्योंकि उनको शेल्टर की ज़रूरत पड़ती है। तो आप मेक श्योर करो कि आप एटलीस्ट जितना कम में हो सकता है उतने कम में आप अकोमोडेशन लो, या तो फिर एक महीने पहले आप बुक कर लो अपना अकोमोडेशन चीपर प्राइस में, तो आपको पूरा साल वो वो प्राइस में आपको देते रहेंगे। अगर आप लास्ट मोमेंट पे अकोमोडेशन बुक करते हो तो ऑब्वियसली गाइज आपको एक्सपेंसिव पड़ेगा, क्योंकि उनको पता है आपको इमरजेंसी बेसिस पे आपको ज़रूरत है, तो वो अपनी मर्ज़ी का प्राइस वहाँ पे ऐड करके दे देंगे। तो इट्स बेटर आप ये प्लान करके चलो कि आपको आना ही है तो एक महीने पहले आप अकोमोडेशन बुक कर लो, चलेगा एक महीने का अकोमोडेशन का प्राइस पे कर दो, लेकिन पूरे साल आप हर महीने बोलते ना सौ पाउंड डेढ़ सौ पाउंड एक्स्ट्रा भरने से अच्छा है आप एक महीना एक्स्ट्रा एक महीने की रेंट दे दो उनको एंड बुक करके रख लो, आपको पता है पूरे साल आपको रहना है वहाँ पर। तो ये थोड़ा बेहतर लगता है मुझे कि पूरे साल एक्स्ट्रा पाउंड भरने से अच्छा है एक महीने की सैलरी अगर आप दे, एक महीने का रेंट भी अगर आप देते हो तो पूरे साल आपको वो प्रॉब्लम नहीं होगा, आपको कम में मिल जाएगा।
तो 1 लाख रुपया घुमा फिरा कर आपको यहाँ पे एक्सपेंस आ जाएगा, मतलब मंथली एक्सपेंस आपका एक एक लाख रुपया। अभी वो पचास हज़ार रुपये जो फूड और मैंने उसमें तो मैंने कपड़े पकड़े ही नहीं है अभी तक। अगर आप जैसे हर महीने कपड़े शॉपिंग करने वालों में से हो, हर महीने आपको घूमना है तो उसका अलग से आपको पचास हज़ार रुपये आपको अलग से ऐड ऑन करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे रेंट, एक घर का रेंट ही पचास हज़ार तक जा सकता है guys, including all the bills, अगर आपको एक ठीक ठाक घर चाहिए तो। तो अदरवाइज़ जैसे शेयरिंग में अभी मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो शेयरिंग में रहते हैं, लेकिन वो महीने का सिर्फ थ्री फिफ्टी पाउंड्स भरते हैं। एक कमरे में दो जन रहेंगे और तीन सौ साढ़े तीन सौ पाउंड्स पे कर रहे हैं, मतलब thirty two thirty five thousand every month. तो आप अभी आप ही इमेजिन करो कि getting a private room, like a private एक घर मिलना जहाँ पे आपका प्राइवेट बेडरूम हो, तो वैसा घर अगर पचास हज़ार में मिलना अभी बहुत मुश्किल है। बट यू कीप ट्राइंग, मिल जाएगा, ऐसा कोई ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, बिकॉज uh, मैंने भी काफ़ी ढूंढा था, फिर जाकर मुझे ये घर मिला है जहाँ पे हम चार जन रहते हैं। So it's like we all have a private separate room. तो it's like we are very lucky that we have everything nearby, like we have a Tesco near and Asda भी बहुत नज़दीक है हमारे, और प्राइमार्क भी बहुत नज़दीक है। पूरा मतलब सिटी सेंटर के सिटी सेंटर में ही मैं रहती हूँ। यहाँ से जस्ट मैं घर से बाहर निकलूंगी नहीं, मेरे घर मेरे सामने ही टेस्को है। तो इट्स लाइक ये सब फैसिलिटीज़ आप ध्यान में रख के आप अपना अकोमोडेशन बुक करो। जब आप अकोमोडेशन बुक करोगे, गूगल करो, यूट्यूब करो, आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे। एक पाँच मिनट आपको चलने में प्रॉब्लम नहीं होगी, लेकिन वही आपको आधा घंटा थर्टी मिनट चलना पड़े तो शायद आपको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगा। तो मेक श्योर कि आप चलेगा, आप एक पाँच पाउंड एक्स्ट्रा दे दो आपके रेंट में, बट चीज़ें नज़दीक देखो, ज़्यादा दूर मत देखो, ताकि बाकी फैसिलिटीज़ में आपको ज़्यादा लंबा चलना ना पड़े। क्योंकि यहाँ पे ऐसा होता है कि अगर आप एक जगह रह रहे हो, अगर आपको दूसरी जगह, जैसे अभी टेस्को और आ, ये जो आज़दा वगैरह है, ये हर जगह नहीं है। मेरे यहाँ पे ये यहाँ पे जो PORTSMOUTH में जितने भी लोग साउथ सी में रहते हैं, उनको अगर आज़दा जाना हो तो वो डायरेक्ट सिटी सेंटर क्रॉस करके उनको जाना पड़ता है। नॉर्मली बहुत लोग बस लेते हैं या तो कोई कैब लेता है। तो गाइस ये प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि बस और कैब में अलग से आपका एक्सपेंस लगेगा। अगर वही एक्सपेंस अगर आप रेंट में डालोगे तो मे बी आपको बाकी फैसिलिटीज़ नियर बाय मिल सकती हैं। तो आप ये ध्यान में रखो। तो मंथली अगर आपको शॉपिंग करनी है, आपको खाना भी अच्छा खाना है एकदम एवरीडे न्यू न्यू क्यूजीन बनाना है, और प्लस आपको कहते हैं ना कि रूम घर भी एकदम मस्त अच्छा चाहिए, तो डेढ़ लाख रुपए आपका खर्चा हो सकता है महीने का। मैं हर चीज़ अच्छे से एकदम कंफर्टेबल लाइफस्टाइल की बात कर रही हूँ, जो कि मैं रहती हूँ, मुझे खुद को ही एक एटी थाउजेंड तक मेरा खर्चा आता है महीने का। लेकिन मैं anyhow like I manage, क्योंकि मेरा फोर्टी थाउजेंड ही मेरा पूरा घर का रेंट है, forty two forty five thousand.
अगर कभी-कभी जैसे मैं अ, मेरी लाइट जैसे हम लोग अगर सीज़न वाइज़ हीटर अगर मैं स- अ, शुरू करती हूँ, हीटर ऑन करती हूँ, कोई अगर समझ लो ज़्यादा ठंडी है तो फिर हीटर का अलग से मतलब बिल आता है मुझे, हमारे घर में 4 लोगों के हिसाब से, तो बिल भी हम लोग कंट्रोल करते हैं। हर चीज़ हम लोग अ, रेंट वगैरह हम लोग मतलब रेंट तो सबके हिसाब से है, बट अगर बिल कुछ भी आता है तो हम लोग कंट्रीब्यूट करते हैं। इंटरनेट का हमारे पास है, इलेक्ट्रिसिटी, गैस हम हर 10 दिन में हम गैस रिस- रिचार्ज करते हैं, जो कि हर 10 दिन में हमारा 40 टू 50 पाउंड्स होता है, तो महीने का मतलब उसी का ही 150 पाउंड तक हमारा जा रहा है। तो इट्स लाइक हर चीज़ में सब मिक्स करके ही मैं मेरा 80,000 तक खर्चा आ जाता है। तो मैं आपकी अगर जैसे कि मैं शॉपिंग तो एवरी मंथ करती भी नहीं हूँ, इवन मैं शॉपिंग बिल्कुल और मेरी जो अ, फूड की जो बात करती हूँ मैं बात मैंने मैं करूँ अगर मेरे खाने की तो I am like I I eat very minimum you know जो भी अ, सस्ता है टेस्को में, जो भी कम प्राइस वाला है, जैसे चाव राइस है या तो टोर्टिला रैप्स है, एग्स है, मैं ऐसे ही चीज़ें मैं लेकर आती हूँ और मैं बनाकर खाती हूँ। मुझे पता है कि अ, खाना भी एटलीस्ट अच्छा तो खाना चाहिए गाइस, लेकिन एग्स में भी प्रोटीन है, टोर्टिला रैप्स भी अच्छे होते हैं, जो रो- अ, रोटी होते हैं जो लॉन्ग लास्टिंग तक आपको अ, यू नो एनर्जेटिक रखते हैं और राइस भी बहुत ज़रूरी है, मैं राइस भी खाती हूँ and sometimes like I love paneer, तो मैं लाइक अ, महीने में एक बार वैसे मुझे अगर पनीर खाने का मन होता है तो मैं जाकर पनीर भी लेकर आके मैं पनीर भी बनाकर खाती हूँ। अदरवाइज़ मोस्टली मैं 50-60 पेंस वाले राइस लेकर आती हूँ या तो 1 पाउंड का हार्डली 1 पाउंड का राइस भी लाऊँगी तो मुझे 1 पाउंड का राइस 4 बार अ, 3 से 4 बार हो जाता है। तो गाइज़ मेक श्योर कि जब तक आपके पास बजट नहीं है तो आप एकदम बजट फ्रेंडली लाइफस्टाइल जियो, क्योंकि अ, जॉब जो करते हैं उनकी लाइफस्टाइल एकदम अलग होती है। दे नो कि उनको एवरी मंथ एक सैलरी एक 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 यू नो एक सम ऑफ सैलरी आने वाली है, उनके अकाउंट में क्रेडिट होने वाली है, तो उन्हें कोई चे- टेंशन नहीं है। बट हमारा कैसा है, हमारा इनकम भी लिमिटेड है। स्पेशली अगर मैं जैसे कि मैं अपनी जॉब की बात बात करूँ तो मुझे शिफ्ट डेली नहीं मिलते हैं, हफ्ते में जो जो 2 मिलने चाहिए वो भी नहीं मिल रहे हैं, 10 दिन में 1 शिफ्ट मिल रही है मुझे, तो उसके हिसाब से मेरा सिर्फ रेंट निकल रहा है। अभी फ़िलहाल रेंट नहीं रेंट ही निकाल पा रही हूँ मैं और बाकी मेरी कोई भी दूसरी अ, जो अ, नीड्स है वो फुलफ़िल नहीं हो रही है मेरी जॉब से। तो रही बात फ़ीस की, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊँगी कि आप फ़ीस निकाल सकते हो या नहीं, क्योंकि उसके लिए भी अलग-अलग चीज़ें हैं जो आपको देखनी पड़ेगी। उस अगर वो चीज़ों में अगर आप फिट होते हो, अगर वो फैसिलिटीज़ है आपके पास तो आप फिर फ़ीस भी भर पाओगे, अदरवाइज़ यहाँ पे रेंट ही निकालना मुश्किल है गाइस। तो ये जैसे लोग बढ़ते जा रहे हैं यूके, यूके में जैसे-जैसे स्टूडेंट्स INTERNATIONAL STUDENT आते जा रहे हैं, उसके हिसाब से पार्ट टाइम जॉब्स जॉब्स भी अवेलेबल नहीं हो पा रहे उतने, क्योंकि केयर होम में सब इंडियंस ही भरे पड़े हैं। एंड देन कहते हैं ना कि बाकी हर जगह यहाँ पे ब्रिटिश कम इंडियन ज़्यादा ही दिख रहे हैं। तो पार्ट टाइम जॉब्स भी मिलना मतलब अब मुश्किल हो रहा है लोगों के लिए। बहुत लोग ऐसे हैं जो अभी भी ढूंढ रहे हैं, जो सितंबर इंटेक में आए थे, वो अभी जॉब ही ढूँढने के चक्कर में पड़े हुए हैं, उनको जॉब ही नहीं मिली है। सो गाइस मेक श्योर करो कि आप एटलीस्ट आ रहे हो तो आप अपना छः महीने का एक्सपेंसेस जो भी है, डेढ़ लाख महीने का या तो एक लाख महीने का, अगर शॉपिंग शॉपोहलिक नहीं हो आप तो एक लाख महीने का ये खर्चा तो समझ के आ जाओ वहाँ से। तो छः लाख छः छः से सात लाख रुपए एक्स्ट्रा लेकर आओ अपने खर्चे के लिए। तो तभी आपको मतलब अगर छः महीने में जो भी सेविंग्स हुई रहेंगी, अगर आते ही आपको जॉब भी मिल गई तो आपका अमाउंट पूरा सेव हो जाएगा। एंड देन आप छः महीने बाद जो नेक्स्ट छः महीना है उसके बाद आपको टेंशन नहीं रहेगी कि हाँ मेरा मतलब आगे का जो भी है मैं सिक्योर्ड हूँ, मेरे पास एटलीस्ट बैकअप है इस नाम का, तो ये तो कंफर्मेशन आपके पास रहेगा। क्योंकि अभी हमारा ऐसे कि हमारे पास बैकअप भी नहीं है कुछ रखने के लिए, जो भी आता है वो हमारा रेंट में चले जाता है, तो रेंट भी पूरा नहीं हो पा रहा है। सो, ये कहते हैं ना कि एक रियल पिक्चर है यूके का, सॉरी ये एक यूके का रियल पिक्चर है। एंड कोई आपको बताएगा नहीं, यहाँ पे सब लोग बोलते हैं कि पार्ट टाइम जॉब मिल जाती है, जॉब मिल जाती है। सो गाइज क्या हम यूके में नहीं रह रही हूँ? मैं भी यूके में ही हूँ, मैं भी यहीं पे पढ़ रही हूँ और लाइक मेरे घर में सभी लोग बाहर पार्टी करने जाते हैं and I am the one who stays home and I always like keep applying for jobs at on Indeed. So मुझे नहीं लगता कि अगर ऐसे नहीं होता तो फिर ऐसे अगर ऐसे लोगों को जॉब नहीं मिल मिल रही है तो फिर कैसे लोगों को जॉब मिलती है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कुछ भी। तो इट्स लाइक ये कहते हैं ना कि uh, मैं जो भी है सामने बता रही हूँ, क्योंकि ऑब्वियसली मैं अगर मैंने अभी तक अपनी फ़ीस मतलब मैंने बोलते ना मैंने 300 से 400 पाउंड भी मैंने अभी तक सेव नहीं किया है अपने जॉब से, जब से मैंने जॉब करना स्टार्ट किया है। तो जो भी आती है सैलरी मेरी महीने की, सॉरी मेरी नाक बह रही है क्योंकि अ, अभी मतलब अ, कहते हैं ना कि अ, सुबह से थोड़ी ठंड ठंड सी लग रही है तो ऐसे होता है। कल रात को भी थोड़ा हवा ज़्यादा था उधर, तो इसलिए सुबह भी मैं आ रही थी तो बहुत हवा थी, इसलिए सर्दी हो गई। <laughs> So just ignore that part. यहाँ पे ठंड है गाइस और यहाँ पे सर्दी हमेशा रहेगी, आपको प्रिकॉशन अच्छे से लेना है। मैंने अदरक वाली चाय पी ली है, so I don't need to worry about it, वो ठीक हो जाएगी। बट गाइस आप जो भी आ रहे हो मेक श्योर कि आपका इतना खर्चा होने वाला है यहाँ पे। आप ऐसे ही आ, कहते हैं ना कि वहाँ जाके देख लूँगा, यहाँ आके देख लूँगा, नहीं। एक तो आपको पूरी फीस भर कर आओ एंड सेकेंड थिंग आप छः महीने का अपना एक्सपेंस लेकर आओ।
ठीक है, ये करके आना। फी फीस तो पूरी भर के आओ गाइस, ऐसे ये उम्मीद से मत आओ कि मैं वहाँ जाके फ़ीस निकाल लूँगा, ये उम्मीद से मत आओ। फ़ीस पूरी भर के आओ, चाहे लोन ले रहे हो भर के आओ। अगर यहाँ पे आने के बाद अगर आप कमा भी रहे हो तो आप डायरेक्ट इंडियन अकाउंट में डाल दो, वहाँ से लोन कटता रहेगा, बट फ़ीस वहाँ से भर के आओ। यहाँ पे आने के बाद फ़ीस का आप अलग से एक टेंशन नहीं होना चाहिए कि मैंने फ़ीस नहीं भरी है, अदरवाइज़ आपका फोकस ना काम पर रहेगा ना एजुकेशन पर रहेगा, आप बीच में लटक जाओगे। तो इट्स बेटर आप एक क्लियर करके आ जाओ, तो आपका जो भी है छः महीने का आप रेंट और आपका फूड का एक्सपेंसेस वगैरह सब लेकर आओगे, तो आप थोड़ा सा कामली आप एजुकेशन पर फोकस कर पाओगे और अपने काम पे फोकस कर पाओगे, क्योंकि आपको एजुकेशन का कोई टेंशन नहीं रहेगा, क्योंकि आपने फ़ीस भर दी है, आपको सिर्फ जाके लेक्चर्स अटेंड करने हैं, दैट्स इट। तो गाइज़ यही चीज़ बतानी थी मुझे। अगर आपको इसके बाद भी कुछ अगर डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट में लिखो और मैं रिप्लाई कर दूँगी। अगर अगर किसी और को किसी और चीज़ पे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ वो कमेंट में लिखो, मैं बता दूँगी। और मैं केयर होम वाला वीडियो भी बनाऊँगी कि कितना मतलब सैलरी पैकेज क्या होता है क्या नहीं, वो सब के ऊपर मैं वीडियो बनाऊँगी बहुत जल्दी। बट फ़िलहाल तबीयत थोड़ी अ, कहते हैं ना कि शिफ्ट वगैरह होने के बाद तो गाइस लिटरली इतनी एनर्जी नहीं बचती है कि बैठकर वीडियो बनाया जाए। अभी इसलिए मैं रात के ग्यारह बारह बजे वीडियो बना रही हूँ, कोई बात नहीं, चलता है इतना, लेकिन ठीक है। सो गाइस ये वीडियो देखना और कमेंट करना कुछ क्वेश्चन है तो, एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना गाइस। अभी कुछ और कुछ सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है मुझे, थोड़े और सब्सक्राइब्स हो जाएंगे तो फिर शायद मुझे मोनेटाइजेशन का ऑप्शन आएगा, क्योंकि वो अभी तक मुझे आया ही नहीं है, पता नहीं क्यों। So I am just waiting for that moment. और ऑब्वियसली सब क्रेडिट आप लोगों को जाता है। Thank you so much for you know like uh, subscribing to my channel and watching my videos and giving your honest review. Thank you so much and keep loving. Bye, good night.